Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे LIVE TRADING निफ्टी की। अभी देखो, मतलब आज तक कभी LIVE TRADING किए नहीं है, बस एक यहाँ पे आप लोग देखोगे तो अभी फिलहाल एक नया अकाउंट बना हुआ है, नया क्या पुराना ही है, इसमें थोड़ा सा पैसा दोबारा डाला है सेवेंटी थाउजेंड के आसपास। इसमें थोड़ा सा आप लोग को फॉलो अप करके दिखाना चाहते हैं कि over a period of time अपना कैपिटल आप कैसे बढ़ा सकते हो। तो उसके लिए यहाँ पे इस सेटअप, इस सेटिंग के अंदर, सॉरी इस ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर यहाँ पे ट्रेड करेंगे हम लोग। कभी-कभी लाइव आएंगे, कभी-कभी नहीं तो वो पी एंड एल हम अपना अपडेट कर दिया करेंगे। तो अभी यहाँ पे देखेंगे मार्केट की सिचुएशन ऐसी है कि हम लोग ने जैसे कल मार्केट एनालिसिस वाले वीडियो में, कल नहीं इनफैक्ट परसों हम लोगों ने डिस्कस किया था कि मार्केट अगर यहाँ पे देखा जाए तो थोड़ा सा यहाँ पे बिना किसी भी रीटेस्टिंग के, बिना किसी भी पॉज के लगातार मार्केट ऊपर चली आई। तो जब ऐसा सिचुएशन आता है तो यूजुअली होता क्या है कि मार्केट या तो इन लेवल्स या इन लेवल्स के बीच में कंसोलिडेट करती रह जाएगी, या तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे खुले और पूरा साइडवेज मार्केट निकाल दे। तो उसके बाद यही सिचुएशन देखेंगे। और जब मार्केट ऊपर जाने लगती है ना तो बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग का मौका देती नहीं है आपको। तो बेसिकली वो खुलेगी गैप अप, फिर साइडवेज, फिर गैप अप, फिर साइडवेज। तो अगर यहाँ पे देखो कल के बॉटम पे अगर आप लोग कैच करते तो आज यहाँ सुबह तक या तो 170 या 180 पॉइंट्स तक ले लेते, या अभी इस लाइव मार्केट के अंदर भी देखते हो तो आप 100 पॉइंट ऊपर होते। बट ऐसे समय में लोग के मन में आता नहीं है कि यहाँ पोजीशन कहाँ बनाए हम, वो समझ ही नहीं पाते हैं। वो मार्केट खुलती है, इंट्राडे करने बैठते हैं, साइडवेज मार्केट निकल जाती है, नेगेटिव रहेगा या ब्रेक इवन पे करके निकल जाते हैं। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे सिचुएशन में यूजुअली आपको करना क्या पड़ता है, या तो कैरी फॉरवर्ड कर लो आप, या तो जो नॉर्मल इंट्राडे ट्रेड जैसे करते हो नॉर्मल फिगर्स देख के, कप एंड हैंडल और हेड एंड शोल्डर और डब्लू पैटर्न, एम पैटर्न, इस पे थोड़ा सा ट्रेड करना मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन आपको आना चाहिए ताकि या तो आप स्कैल्पिंग कर पाओ या तो कैरी फॉरवर्ड करो बड़ी पोजीशन, थोड़ा समय के लिए, थोड़ा समय दो उसको, एक दो दिन का या तीन दिन का टाइम दो, वो अपने आप ऊपर चला जाएगा। गैप खुलेगी मार्केट, थोड़ा सा साइडवेज जाएगी, थोड़ा सा प्रॉब्लम देगी, लेकिन अल्टीमेटली आपको प्रॉफिट मिल सकता है। बस आपको आइडेंटिफाई करना होता है एक बेस, और बेस पे आराम से बाय करो, छोटा स्टॉप लॉस लो, बड़े टारगेट्स लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहां पे आपकी ट्रेड निकल जाएगी। बस इस एक्सपेक्टेशन के साथ ऐसी मार्केट में आपको नहीं बैठना है कि 15 मिनट में हमें 50 पॉइंट या 100 पॉइंट मिल जाएगा। अब स्कैल्पिंग भी अगर आप करते हो, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं, अब यहाँ पे देखो कि मार्केट यहाँ पे एक बार यहाँ से ऑलरेडी रेजिस्टेंस लेके नीचे आ चुकी है। एक बार यहाँ पे जरा पोजीशन बना लेते हैं, फिर आप लोग से बात करते हैं। तो यहाँ पे अगर प्राइस एक्शन समझा जाए तो यहाँ पे आप ये लोग ये देखो कि यहाँ पे एक बार नीचे आया ऊपर से रिजेक्शन लेके, फिर डाउन साइड से यहाँ से सपोर्ट लिया है, सपोर्ट लेने के बाद मार्केट थोड़ा सा ऊपर गई है, ऊपर लेने के बाद देखेंगे दोबारा यहाँ से यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आई है पुल बैक लेने के बाद। तो यहाँ पे अब आप बॉटम पे देखो तो क्या यहाँ पे आपको चांसेस मिलेंगे यहाँ से ऊपर रिवर्सल जाने के, ये चीज़ आप आइडेंटिफाई कैसे करोगे अब? तो यहाँ पे आप लोगों को बेसिकली ये देखना है जो रेड कैंडल लास्ट बनी है, जो आपको यहाँ पे बॉटम पे मिल रही है ये वाली रेड कैंडल, इसको ग्रीन कैंडल्स कवर कब करेंगी, इसको एंगल्फ कर, कब करेगी ये ग्रीन कैंडल्स।
या तो सोलो कैंडल इसको इनगल्फ कर जाए, बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कर रही तो दो तीन कैंडल भी लग सकती हैं, बस इस लेवल के ऊपर आपको क्लोजिंग मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे जैसे क्लोजिंग मिल गई है तो आप लोग को बेसिकली अगर आप स्कैल्प कर रहे हो तो यहाँ पे ढेर सारे लॉट्स लो आप, तीन, अगर मान लो कि एक लॉट से ट्रेड करते हो, ट्रेडिंग अकाउंट आपका छोटा है, तो यहाँ पे तीन चार लॉट्स लो। स्टॉप लॉस जब SCALPING कर रहे हो आप लोग तो यहाँ पे ले सकते हो। और फिर टारगेट्स कहाँ पे लोगे, टारगेट कुछ नहीं लेना, बहुत बड़ा टारगेट नहीं लेना है, टारगेट आपका सिर्फ एक कैंडल या दो कैंडल का होगा मैक्सिमम दस से बीस पॉइंट के अंदर। जैसे यहाँ पे इस केस के अंदर यहाँ तक का आप टारगेट ले सकते हो ग्यारह पॉइंट्स का। तो बेसिकली इससे ज्यादा आपको करना ही नहीं है, आप बस ग्यारह पॉइंट लो, ज्यादा लॉट लो, यहाँ पे पाँच सौ, छह सौ, सात सौ, हजार रुपए, हजार रुपए आपका ईजिली आ जाएगा सिर्फ इतने में ही। इससे ज्यादा आपको करने की जरूरत ही नहीं है SCALPING में। अगर आप बड़ी ट्रेड कर रहे हो तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाओ और टारगेट लो आज के दिन की हाई का, तो पचपन पॉइंट का आपको टारगेट मिल सकता है। लेकिन उसके लिए आप लोग फिर वही नॉर्मल लॉट पे ट्रेड करोगे जो बेसिकली आपकी अ, जितनी कैपेसिटी होती है ट्रेडिंग करने की, एक लॉट दो लॉट खरीदते हो तो वही खरीदो, लेकिन थोड़ा सा समय देना पड़ेगा आपको। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हमने यहाँ पे बनाया हुआ है जो, वो यहाँ पे आप लोग देखोगे कि वो बना हुआ है, मेरा स्प्रेड बना हुआ है, तीन लॉट्स हैं इसमें। तो बेसिकली यहाँ पे हम किस लिए बैठे हुए हैं कि यहाँ पे मार्केट जाए, हमें पचपन पॉइंट्स अगर ऊपर जाता है तो हमें प्रॉफिट मिलेगा कुछ अराउंड पंद्रह सौ या दो हज़ार का। अगर स्टॉप लॉस पे आता है तेरह पॉइंट डाउन जाएगा, बहुत ज़्यादा बड़ा लॉस होगा नहीं, मैक्सिमम होगा सात सौ या हज़ार पॉइंट्स का, उससे ज़्यादा नहीं, हज़ार पॉइंट ज़्यादा ही बोल रहे हैं, पाँच सौ रुपये के आसपास का लॉस होगा मेरा। और इस स्टॉप लॉस को फिर हम अपडेट भी कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन किस तरह की कैंडल बन रही है। अगर कुछ कैंडल खराब बनती है, फॉर एग्जांपल कि यहाँ से अगर देखें कुछ कैंडल खराब बनती है, रेड बनने लगती है, यहाँ से नीचे आने लगती है, एक बड़ी कैंडल बन जाती है और क्लोजिंग बन जाती है, तो फिर वहीं पे हटा दो, फिर वहाँ पे आप लोगों को वेट करने की जरूरत नहीं है स्टॉप लॉस हिट होने की। एक चीज़ और देखना पड़ेगा आप लोग को कि जब ऐसे आप लोग SCALPING कर रहे हो ना, तो आप लोग को निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों का चार्ट आपको सामने लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको दोनों सामने नहीं है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी यहाँ पे बैंक निफ्टी की तरफ आप लोग देखोगे तो बैंक निफ्टी में यहाँ पे आओगे तो पता चलेगा कि यहाँ पे यहाँ पे बार बार यहाँ से रेजिस्टेंस दे रहा है, तो आप लोग को वेट करना है कि यहाँ भी हम लोग को क्लियरेंस मिल जाए। अगर यहाँ पे क्लियरेंस मिल जाती है तो आप लोग को फिर देखोगे कि निफ्टी के अंदर भी अच्छी खासी एक मतलब कह सकते हो कि थोड़ा सा ज़्यादा पॉइंट्स कवर पर कर पाएगा और बैंक निफ्टी तो यहाँ पे breakout मिल ही जाएगा। तो बेसिकली बैंक निफ्टी यहाँ पे एक तरह से कहोगे निफ्टी के लिए बैकबोन बन के आएगी, क्योंकि निफ्टी में अगर अल्टीमेटली आओगे तो बैंक निफ्टी के बहुत सारे स्टॉक्स हैं, बैंक्स के काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं जो निफ्टी में हैं, तो अगर बैंक्स ऊपर जाएंगे तो अल्टीमेटली निफ्टी भी ऊपर आएगा। और बैंक निफ्टी अगर बार बार यहाँ से रेजिस्टेंस लेने लगेगा तो यहाँ भी बहुत ज़्यादा फिर प्रॉफिट नहीं कमा पाओगे, या हो सकता है रिजेक्शन ले ले या हो सकता है फेक कर जाए। तो इन सब चीज़ों से बचना पड़ेगा। अभी आगे देखते हैं जो भी होगा, फिलहाल अभी अपडेट करते हैं, थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज कर रहे हैं। अब जैसे यहाँ पे देख सकते हो जहाँ पे हम लोग बाय किए तो वहाँ पे फेक हो चुका है, यहाँ पे क्लोजिंग ऊपर मिली ही नहीं, तो पोजीशन स्क्वायर ऑफ करके निकल लो, वहाँ पे कोई फायदा ही नहीं। यहाँ पे अगर बैठे रहोगे तो चांसेस क्या है कि नीचे आ जाएगी मार्केट। तो अभी के लिए फिलहाल यहाँ पे स्क्वायर ऑफ किए, दोबारा अगर क्लोजिंग मिलती है तो यहाँ पे ऐड करेंगे, नहीं तो वेट करते हैं क्या करना है आगे चल के। तो यहाँ पे देखो जो SCALPING ट्रेड जैसे बता रहे थे, यहाँ पे नीचे स्टॉप लॉस लगा के इन लाइन को जैसे ब्रेक करता है वहाँ पे बाय करने पे, तो यहाँ पे बेसिकली आप सिर्फ टेन पॉइंट्स कवर कर रहे हो। क्या यहाँ पे मतलब अच्छी प्रॉफिट आपको एक कैंडल के अंदर नहीं आ सकती थी अगर आप क्वांटिटी ज्यादा रखो तो ईजिली आ सकती थी। ज्यादा बड़ा आपका स्टॉप लॉस भी नहीं, वन इस टू टू की छोटी सी ट्रेड है और एक कैंडल की ट्रेड। तो ज्यादा अगर आप लोग वेट नहीं कर सकते हो, अगर आपको वेट करने से लगता है कि भाई मेरा बहुत ज्यादा मतलब बहुत ज़्यादा इंपल्सिव डिसीजन लेने लग रहे हैं, तो आप SCALPING कर लो। SCALPING करने में छोटा सा स्टॉप लॉस लेना, बट आइडेंटिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है SCALPING में। यूजुअली सब लोग नहीं कर पाते हैं SCALPING. इसको इसलिए अच्छे से आइडेंटिफाई करना होता है कि एंट्री कहाँ करनी है, एग्जिट कहाँ करनी है, कौन सी कैंडल पे परफेक्ट ट्रेड मिलेगी। जैसे यहाँ पे हम लोगों ने एक अच्छी ट्रेड ली है, अभी फिलहाल यहाँ पे स्टॉप लॉस तो ये तो SCALPING वाला है, हम लोगों ने स्टॉप लॉस अभी यहाँ पे लगाया हुआ है और एक लंबे बाय के लिए हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। एक टारगेट आपका इन वाले लेवल्स पे भी हो सकता है, बट बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट है नहीं यहाँ पे लेवल। थोड़ा सा टाइम जरूर लगा सकता है, हो सकता है रिटेस्टिंग के लिए नीचे आ जाए, डरा है आपको, लेकिन फिर अल्टीमेटली आप लोग को ऊपर जाते हुए यहाँ पे मिल सकता है। अभी फिलहाल देखेंगे तो यहाँ पे प्रॉफिट सिर्फ अट्ठाईस एक सौ रुपए का हो रहा है, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा नीचे आई थी तो थीटा डीके भी लगा था। अभी वेट करते हैं, देखते हैं कहाँ तक जाता है और अभी अपडेट करते हैं फिर से। और एक चीज़ और तो बताना भूल ही गए, यहाँ पे देखोगे तो बैंक निफ्टी भी साथ ही साथ में यहाँ पे आप लोगों को एक तरह से breakout दे चुका है। तो बैंक निफ्टी के लिए तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे बहुत छोटा है, क्योंकि यहाँ से टॉप है तो टॉप पे एक बार हो सकता है कि एक बार को रिजेक्शन लेने आए यहाँ पे, तो देखते हैं क्या होता है। हो सकता है निफ्टी भी फिर इन लेवल से थोड़ा सा एक बार रिजेक्शन लेने की कोशिश करे। उस केस में अगर हम लोग को एग्जिट करना होगा तो एग्जिट करेंगे, नहीं तो आराम से बैठेंगे, ट्रेड पूरी लेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि रिजेक्शन ले रहा है काफ़ी तेज़ी से, तो इतना जल्दी जब तेज़ी से जब रिजेक्शन लेता है तो लोग यूजुअली डर के हटा देते हैं। तो अभी यहाँ से उससे ज़्यादा बेटर डिसीजन क्या होगा कि इम्पल्सिवली हम इसको हटा दें, कि अपना स्टॉप लॉस अपडेट करके यहाँ पे छोटा सा स्विंग है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्विंग तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे लगा दें। तो इससे ये होगा कि जो डर के निकल जाते हो, मान लो अगर यहाँ से इसको वापस निकलना है तो यहाँ से रिजेक्शन लेकर वापस चला जाएगा, नहीं तो यहाँ पे स्टॉप लॉस HIT करके थोड़ा देर और कंसोलिडेट करेगा। फिर अभी देखते हैं जो भी होगा। तो यहाँ पे देखेंगे अभी ऑलमोस्ट स्टॉप लॉस के पास आ गया है, तो यहाँ पे अभी लॉस ही बुक करना पड़ेगा, क्योंकि देख के लग नहीं रहा है कि किसी भी तरह से ये रुकेगा यहाँ पे। दूसरी तरफ अगर आप लोग बैंक निफ्टी देखोगे तो बैंक निफ्टी भी यहाँ पे देखोगे तो breakout जो था वो यहाँ पे डोजी बना के फेल हो गया। अब breakout के बाद जब ऐसी कैंडल बन जाती है तो वो तो बहुत ही एक तरह से हम कहते हैं कि नेगेटिव कैंडल है। ये यूजुअली तभी होती है जब मार्केट वॉलेटाइल होती है और उसके बाद नेक्स्ट कैंडल अगर रेड बन जाए तो समझ लेना कि breakout अभी थोड़ी देर बाद मिलेगा, अभी नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ पे अभी थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट सॉरी लॉस बुक कर लो तो तभी तो ही बेटर है। यहाँ पे देखोगे अभी फिलहाल 856 का लॉस हुआ है। तो एक तरह से दिन पूरा वॉलेटाइल ही निकला है। ट्रेड बहुत ज़्यादा हम लोग को तो मिली नहीं, एक ट्रेड अच्छी मिली थी शुरुआत में मॉर्निंग आवर में। यूजुअली ऐसे दिनों में ऐसा ही होता है, मॉर्निंग आवर में ट्रेड मिल गई तो बहुत सही है, अगर नहीं मिल रही है तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ट्रेड मिलना। तो आज देखेंगे थोड़ा सा मतलब इसलिए क्वांटिटी भी थोड़ी कम थी और बेसिकली देखा जाए तो लॉस भी इसीलिए थोड़ा सा कम ही हुआ। तो यहाँ पे इसीलिए हमेशा हम कहते हैं कि जब मार्केट के अच्छे दिन होते हैं तो उसके बाद उसके खराब दिन भी आते हैं। इस फ्लो में हम लोगों ने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया था, फिर उसके बाद अभी देखोगे तो यहाँ पे एक दो दिन से थोड़ा सा ट्रेड करने में मुश्किल हो रही है। तो ऐसे दिनों को बस आइडेंटिफाई करने आना चाहिए। अगर ऐसे दिनों को आप आइडेंटिफाई कर लिए, वैसे तो वीडियो में हम वैसा ही यूजुअली बता देते हैं कि कब मार्केट वॉलेटाइल हो सकती है, कब ट्रेडिंग करने में मुश्किल हो सकती है, कब क्वांटिटी कम रखना है। कल ही ऐसे बताया था तो कि क्वांटिटी आज ट्रेड करना तो कम ही रखना। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप लोग कम रखे हो अपनी क्वांटिटी तो लॉस भी ऑटोमेटिकली कम ही होगा।
अभी देखेंगे फिलहाल डाउन साइड जा रहा है। एक और पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, अगर आप लोग को दिख नहीं रहा हो तो यहाँ पे लाइन चार्ट कर देना, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एक इन्वर्टेड कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बना रहा है। अगर यहाँ से ब्रेकडाउन मिलता है तो थोड़ा सा breakout का ये जो देखेंगे breakout वाला जो सिनेरियो बना था यहाँ पे वो थोड़ा सा फेल होता है, आप लोग देख सकते हो। जैसे ये फिलहाल अभी देखा तो इस रेंज से breakout दिया था, breakout देने के बाद ये वाला हम लोग को टारगेट तो मिल गया, बट इसके ऊपर यहाँ पे breakout नहीं दे पा रहा है। तो एक तरह से देखा जाए जो ये वाला सिनेरियो बना था एक डब्लू पैटर्न वाला, ये फिलहाल अभी फेल होता दिख रहा है। और फिर अभी यहाँ से देखते हैं थोड़ा सा हो सकता है कि breakout फेल हो जाए, ऑल्दो देख के लग नहीं रहा था कि आरएसआई वगैरह में कि ये breakout फेल होगा, क्योंकि रीजंस हमारे पास कई थे। वो तो बात करेंगे खैर मार्केट एनालिसिस वाले वीडियो में, यहाँ तो बेसिकली ट्रेडिंग लाइव दिखानी थी। तो ऐसे दिनों में देखो स्कैल्पिंग ट्रेड जो हमने ली, लेते तो वो ज़्यादा बेटर जाती कंपेयर टू अगर बड़े टारगेट्स लिया जाए। तो अगर स्कैल्पिंग करने के आप लोग को लगता है कि कैपेबल हो तभी करना, नहीं तो थोड़ी सी ज़्यादा मतलब उसमें आ, कह सकते हो कि डर बहुत लगता है, और फिर कह सकते हो कि थोड़ा कैंडल फ्लक्चुएट करती है तो उसमें भी लोग बाहर निकल जाते हैं बहुत जल्दी जल्दी। तो थोड़ा सा पेशेंस भी होना चाहिए स्कैल्पिंग के लिए, सबकी बस की बात देखो नहीं है, ये चीज़ एक्सेप्ट करना भी आना चाहिए। तो अभी देखो चलते हैं शाम के एनालिसिस वाले वीडियो में मिलते हैं। अभी और कोई ट्रेड मिलेगी तो ज़रूर अपडेट करेंगे। यहाँ पे देखो फिर से रिजेक्शन ले रहा है तो मार्केट पूरी तरह से वॉलेटाइल है। स्कैल्पिंग कर, करेंगे तो उसके ऊपर तो अपडेट करेंगे ही, अगर यहाँ पे इंप्रूव होता है आज का पीएनएल तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है। वैसे अब यूजुअली इसके आगे ट्रेड करते नहीं है जब मार्केट वॉलेटाइल होती है। तो मिलेंगे शाम के वीडियो में, तब तक के लिए अपना कैपिटल वगैरह सेफ रखना, उड़ाना नहीं। चलते हैं, ओके बाय।